नमस्कार सर, मैं प्रतिभागुपता कुंदन विद्या मंदिर लुध्यानाथी। सर, मेरा आपसे सवाल ये है कि हमें हमेशा काम करवाने के लिए बच्चों के पीछे भागना पड़ता है। तो हम कैसे उन्हें सेल्फ मोटिवेटेड बना सकते हैं, ताकि वे अपने चीजें खुद करें। धन्यवाद। आप बुरानम आने, तो मैं जरा इस विशे में आपसे अलग राय रखता हूं। मुझे लगता है कि बच्चों के पीछे इसलिए भागना पड़ता है। क्योंकि उनकी रब्तार हमसे ज्यादा है। यह बात सही है कि बच्चों को सिखाने की, बताने की, सांस्कार देने की जिम्मेदारी परिवार के सब की है। लेकिन कई बार, बड़े होने के बावजूद, हमें भी तो जरा मुल्यांकन करना चाहिए। हम एक सांचा तयार कर देते हैं, और बच्चे को उसमें ढालने की कोशिश करते रहते हैं। और समस्या यही शे शुरू होती है। हम इसे सोशल स्टेटस का सिम्मर बना देते हैं। अक्सर माता पिता अपने मन में कुछ लक्षत तयार कर लेते हैं। कुछ पेरामिटर बना लेते हैं। और कुछ सपने भी पाल लेते हैं। फिर अपने उन सपनों और लक्षों को पुरा करने का बोच बच्चों पर डाल देते हैं। हम अपने लक्षों के लिए बच्चों को जाने अंजाने में माप करना मुझे। मेरा शब्ड कहीं कठोर लगेगा। जाने अंजाने में हम बच्चों को इंस्ट्रूमेंट मानने लगते हैं। और जब बच्चों को उस दिशा में खीचने में विफल हो जाते हैं। तो यह कहले लगते हैं कि बच्चों में मोटिवेशन और इंस्पिरेशन की कमी है। किसी को भी मोटिवेट करने का पहला पार्ट है ट्रेनिंग। प्रॉपर ट्रेनिंग। एक बार बच्चे का मन ट्रेन हो जाएगा तब उसके बाद मोटिवेशन का समय शुरू होगा। ट्रेनिंग के कई माध्यम कई तरीके हो सकते हैं। अच्छी किताब, अच्छी मूवीज, अच्छी कहानिया, अच्छी कविताएं, अच्छे मुहावरे या अच्छे अनुफ़व। यह सब एक प्रकार से ट्रेनिंग के ही टूल्स हैं। जैसे कि आप चाहते हैं आपका बच्चा सुबह उठकर के पढ़े। आप उसे कहते हैं, बोलते भी हैं, डाटते भी हैं। लेकिन आपको सबरता नहीं मिलती। लेकिन क्या आपके घर में कभी ऐसी किताबों की चर्चा होती हैं। जिसमें इंडारेक्ली सुबह उठने के फायदों की चर्चा हो। हमारे यहां आध्यात्मीक जीवन के लोग ब्रह्म मुहूर्थ से ही उनका दीवस्प्रारम हो जाता है। और वो उसी के नॉम्स का पानन करता है। तो दूसरी और आजकल फायव एम कलब की भी चर्चा होती है। क्या आपने ऐसी किसी किताब की घर में चर्चा की है। या कोई ऐसी मूवी या डॉक्यमेंटरी देखी हैं जिसमें इस बारे में वैज्ञानी तरीके से तर्कबद तरीके से इमोशन्स के साथ बाते बताई गई हो। यह एक बार करके देखिए। सूबह उठने के लिए बच्चे की ट्रेनिंग खुद ही हो जाएगी। एक बार मन ट्रेन हो गया, मन में बच्चा समझ गया कि सुबह उठने का क्या फाइदा है तो फिर वो खुद मोटिवेट होने लगेगा। यही तो एनवार्मेंट क्रियेशन होता है जिसकी घर में सबसे ज़्यादा ज़रुत है। आप बच्चे के बच्चपन का वो समय याद करिए जब आप उसको गोद में लेते थे। माल लीजिए आपकी जेब में पैन है कि आपने चश्मा पहना है। बच्चा उसे खींचता है चश्मा उतारता है। दुरूता है तो समध्धार मा बाप क्या करते हैं। उसको एक बड़ा बॉल उसके सामने खड़ा करते लेकर करके खड़े हो जाते हैं। बच्चा क्या करता है। चस्म छोड़ेता है पहैं जोड़ एक हैं बला भॉल्ण जब बच्चा बिल्कुल छोटा था वही काम आप अब भी कर सकते हैं आपने सुना होगा एक दीप से ज़ले दूसरा आपका बच्चा परप्रकाशित नहीं होना चाहिए आपका बच्चा स्वयम प्रकाशित होना चाहिए बच्चों के अंदर जो प्रकाश आप देखना चाहते हैं वह प्रकाश उनके भीतर से प्रकाशमान होना चाहिए और वो आपके जागरूत सक्रिय प्रहाशों से संभव है आप अपने एक्षंस में जो बडलाव दिखाएंगे वो बच्चे बहुत बारीकी से अब्ज़र करेंगे यहां एक और बात के और मैं आपका ध्यान दिलाओंगा बच्चों को कभी भी भाय पैदा करके यह होगा तो यह होगा ऐसा होगा तो ऐसा होगा क्रिपा करके ऐसी कोशिश मत किजिए एक प्रकार ते वो तरीका लगता तो बहुत आसान है लेकिन इससे एक रह से नेगेटिव मोटिवेशन की संभावनाएं बढ़ जाती है जैसे ही आपने जो हवा खड़ा किया है वो खत्म हो जाता है बच्चे का मोटिवेशन भी खत्म हो जाता है और इसलिए पॉजिटिव मोटिवेशन साथ साथ बार बार पॉजिटिव रीइनफोर्समेंट पर बल देते रहना चागी है मोटिवेशन का जो मंत्रा बच्चों के लिए है एक प्रकारत है वो हम सब के लिए भी है मनुष्य मात्र के लिए है